क्लास नौ लोगतांत्रिक राजनिती बात है 1947 की जब भारत आज अजाद हुआ बार लोगतांत्रिक देश बनने की राह पर चल पड़ा आज तक भारत में लोगतांत्र बना हुआ है लोगतांत्र की दो बुनियादी विशेस्ता सासन लोगों दोरा चुने जाएंगे लोगों को बनियादी राजनितिक आजादी होगी यूएन यूनिटेट नेशन सयुक्त राष्ट बिश्व सरकार तो है नहीं तो ऐसी बहुत सी संस्ताइं हैं जो बिश्व इस्तर पर बिश्व के लिए काम करती है आब सकता होने पर सहायता करती है बा बिवाद का निप्टारा साथ ही बिप्टा के समय सहारा देती है यूएन ने बहुत सेनियम बनाई हैं जो ज्यादा तर देशों पर लागू है यूएन एक बैस्विक संगटन है जो अंतराश्टी कानून सुरक्षा आर्थिक निकाय आदी मामलोक में सहयोग स्थापित करने में सहायता करता है यूएन के महा सचिव इसके मुख प्रसासनिक अधिकारी हैं लोक तंतर एक ऐसा रूप है सासन का जहां जनता अपने सासकों का चुनाव करती है लोक तंतर की विसेस्ता पहला अंतिम नर्नाय लेने की सकती उन्हीं प्रतिनिदियों में होनी चाहिए जो लोगों दारा चुने गए हो दूसरा लोक तंतर निपक्ष बा स्वतंतर चुनावां पर अधारित होना चाहिए तीतरा हर बैस्क को बोट का अधिकार बा हर बोट का मुल्य समान होना चाहिए चौथा एक लोक तंतरिक सरकार सम्मेधानिक कानून बा नागरिक अधिकारों की लचमर रेखा के भीतर ही काम करती है लोक तंतर की कमियां पहला नेता बदलते रहते हैं जो आश्थरता को जन्म देती है दूसरा नेतिकता की कोई जगा इसमें नहीं है मात्रय सत्ता का खेल वा राजनेतिक लड़ाई है बहस बा चर्चा की बज़ा से फैंसलों में देरी होती है चौता बहुत से चुने गए नेताओं को लोगों की हितों का पता ही नहीं होता बा बे गलत फैंसले लेते हैं पांचवा चुनावी लड़ाई तो खर्चीली है ही साथ में बेश्टा चार भी है चटवा समाने लोगों को तो अपने भले बुरे का ग्यान ही नहीं होता लोकतंत्र के पक्चम में तरक लोकतंत्रिक साथन प्रनाले साथन का अधिक जवाब दे ही सुरूप है ज़्यादा लोग बैठकों में हिस्सा लेते बाद चर्चा करके कोई भी फेंसला लेते हैं जिससे बहतर निरनाई की संभावना बढ़ती है मत भीदों बा टकरावों को सभानने का तरीका अपलब्द कराता है भारत जैसी विवित्ता पूर्ड देश की एक जुट बनाए हुए है सभी को समान इस्तर अपलब्द कराता है अपनी गलती को सुधानने का अफसर देता है सम्विधान लिखित नियुमों की किताब जिसे देश के नागरिक समोहिक रूप से मानते हैं यह सरवोच कानून है जो नागरिकों की बीच में आपसी संबंदों को तो तै करता ही है साथ में लोगों बा सरकारों की बीच मी संबंद तै करता है सम्विधान के कार विविद लोगों के बीच जरूरी भरूसा बा सहयोग इस्थापित करता है सरकार के गठन से लेकर फैंसलों तक सभी चीजें एस्पेट करता है सरकार के अधिकारों की सीमा तै करता है बा नागरिकों को अब उनके अधिकारों से रूवरू कराता है समाज के गठन के लिए लोगों की आकांचाओं को ब्यक्त करता है यह जरूरी नहीं है कि सम्मिदान जिन देशों में है बे सभी लोकतांतरिक हों मगर लोकतांतरिक देशों में सम्मिदान का होना जरूरी है 1918 में ही मौरतिलाल नहरू बाकांग्रेश के आठन सदस्यों ने सम्मिदान लखा था 1931 करांची में भारती राष्टी कांग्रेश अधिवेशन में आजाद भारत के सम्मिदान की रूप रेखा लिखी गई कुछ मिलाकर दोनों दस्तबेजों में सर्व भॉम बैस्क मत अधिकार सुतंतरता बा समानता का अधिकार बा अलप संकों के अधिकार बा रक्षा की बाद कही गई थी 1937 के बाद पूरे देश में बिटिस सासन वाले प्रदेशिक असेम्मिली के चुनाव कराए गई थी इनमें जो सरकारें बनी थी बेपूरी तरह से लोकतांतरिक नहीं थी सम्मिदान सबा चुने गई जन प्रतिनिदी की बैसबा जो सम्मिदान को लिखने का काम करती है पहली बेठक 1946 जिसके बाद भारत दो हिस्सों में बट गया था तो यह सबा भी दो भागों में बट गई थी पहला भारती सम्मिदान सबा बा पाकिस्तान की सम्मिदान सबा 299 सबस्ते 26 नवंबर 1999 को अपना काम पूरा किया दो बर्स 18 मां 11 दिन में सम्मिदान पूरा हुआ 26 जनवरी 1950 को लागो हुआ गरतंस दिवस्त शुरू हुआ इसी में सम्मिदान सबस्यों के बैचारों के साथ साथ उस समय की ब्यापक सम्सहमतियों को भी व्यक्त करता है मात्मा गांदी सम्मिदान सबा के सदस नहीं थे चुनाव लोक तंतर में चुनाव एक नेमित अंतराल के भीतर होते हैं नेमित अंतराल पर लोग अपने प्रतनिदी को चुनते हैं बाएक्छब हो तो उन्हें बदल भी सके यही व्यवस्ता चुनाव है लोक तंतरिक चुनाव सभी को मत का समान अधिकार हो पार्तियों बाएमिद बारों को चुनाव में उतनने की आजादी हो चुनाव नेमित अंतराल पर हो जिसे लोक चाहें बास्ता में उसी का चुनाव हो चुनाव सुतंतरबा निस्पक्च धंग से हो चुनाव का अर्थ राजनेतिक प्रति दुन्दित या राजनेतिक प्रतियोगिता है होने जरूरी ठीक है अगर नहीं होगी तो चुनाव बेमाने हो जाएगे चुनाव प्रति प्रति दियों का कार काल समाब्थों जाता है एलेस बा विधान सवा भंग हो जाती है आम चुनाव सभी चुनाव छेत्रों में एक दिन या एक छोटे अंतराल में अलग-अलग दिन चुनाव होते हैं उप चुनाव किसी सदस की मृत्य या इस्थिपे से चुनाव छेत्र खाली हो तो दोबारा चुनाव कराए जाते हैं नर्वाचन चुनाव के उद्देश से देश को अनेक छेत्रों में बाट लिया जाता है संसद सदस एक छेत्र से चुने गए प्रतिनिधी पितेक राज को उसकी विधान सवा की सीटों के अधार पर बाटा जाता है इन सीटों से नर्वाचित प्रतिनिधीयों को बिदायक कहा जाता है पितेक पंचायद भी कई वाड़ों में बटी होती हैं जो छोटे छोटे नर्वाचन चेत्र होते हैं पितेक पंचायद नगर पालिका के लिए एक सदस का चुनाव होता है सीट नर्वाचन चेत्र को ही कहते हैं क्योंकि हर्च चेत्र संसद्या विदान सवा की एक सीट का प्रतिनिधित्व करता है सम्मिधान निर्माताओं ने कमजोर बर्ग को भी ध्यान में रखा या इसलिए आरक्षित नर्वाचन चेत्र की विशेश विवस्ता की गई यही कारण रहा की कुछ चनाव चेत्र ऐसी एस्टी के लिए आरक्षित किये गए आरक्षित की यह प्यवस्ता बाद में जलावा इस्थानी इस्थार पर भी लागू की गई इसी तरह एक वटे तीन सीटें महिलाओं के लिए भी आरक्षित की गई है मददाता सूची यानि बोटर लिस्ट एल एस चुनाव में मददान करने वाले व्यक्तियों की सूची अठारा बर्स से उपर के सभी नागरिक बोल्ड बोटर डाल सकते हैं अपरादी बा दिमागी असुंतलन बाले बोट नहीं डाल सकते हर पाँच बर्स में इस सूची का नवी निकरन किया जाता है बोट डालने के लिए मददाता रासन कार्ड या डाईविंग लाइसेंस जैसे पहचांतर पत्र देखा सकते हैं बोट डालने योग अठारा बर्स की अमर में हो जाता है यह उम्मिद्वार बनने की नियुंतम आयू 25 बर्स है उम्मिद्वार 25 बर्स की अमर योग जिता है अपरादी नहीं हो व्यक्ति राजनेतिक दलनों द्वारा मनोनित किया जाता है टिकट पार्टी का मनो नयन करता है नामांकन पत्र भरना होता है जामा नत की रूप में कुछ रकम जमा करनी होती है अपने सभी ब्योरों देने होती है आय से संपत्ति तक उम्मिद्वारों की अंतिम सूची आने के बाद दो सब्तार का समय चुना परचार के लिए दिया जाता है हाला की तैयारी तो महिनों से चल रही होती है दो सब्तार तो मात्र उपचारिकता की बात है पार्टी उम्मिद्वार मद्दाता को लोब गूंच धमगी नहीं दे सकता जाती धर्म के अधार पर बोट नहीं मागी जा सकती सरकारी संस्ताओं का इस्तमाल नहीं कर सकते एलेस चुनाओं में एक निर्वाचन छेतर में पच्चिस लाग बा विधान सबा चुनाओं में एक लाग से जादा खर्च नहीं कर सकती अचार सहीता चुनाओं के दौरान फाइदे काइदे कानून बा दिसान रदेश जो पार्टियों बा उमिदवारों को मानने होते हैं अचार सहीता के नियम चुनाओं परचार के लिए किसी धर्म इस्तल का प्रियोग नहीं किया जाता सरकारी बाहन बिमान अधिकारी का उप्योग नहीं अधि सोसन अधि घोसन होने के बाद किसी योजना का शला नयास बा अन्न कोई फेंसला बाइदा योजना देना गलत है चुनाओं चुनाओं आयोग दीश में स्वतंद्रबा निस्पक्च चुनाओं कराता है नयापाली का समान आजादी रखता है मुख चुनाओं आयोगत निक्त राष्टपती द्वारा होता है एक बार निक्त हो जाने के बाद राष्टपती या सरकार के प्रती यह जवाब दे नहीं रहता हटा पाना भी लगभक असंबव है अधिकार एक अधिसूचना जारी करने से लेकर नतीजों तक हर चुनाओं साहिता लागू करता है उलंगन बा करने वाले उम्मिदवारों बा पार्टियों को सजा देता है सरकार के देशा नरदेश मानने से इंकार कर सकता है चुनाओ के समय जो अधिकारी चुनाओ ड्यूटी में तैनाथ होते हैं उन पर चुनाओ आयोक का नियंतरन होता है चुनाओ पर यदि निस्पक्चबा सतंत रूप से नद होने की बात होतों दवारा चुनाओ करा सकता है बीते बरसों में भारत में लोगों ने मद्दान को समझा है जिससे मद्दान प्रितिशत बढ़ रही बढ़ है बिदाई का कारपालिका और ने पालिका आधुनिक लोगतांतरिक देशों में सभी सरकारी कामों को देखने के लिए बहुत सी विवस्ताएं हैं यही विवस्ताएं संस्ताएं कहलाती हैं जैसे पी-एम प्रधान मंत्री बा केमिनेट मंत्री नीती गत फैंसले लेने बालिका आधुनिक लिए गई फैंसलों को लागु करने के निकाई के रूप में काम करते हैं ऐसी नागरिकों बा सरकारों के बीच के बिवाद सुलजानी बाली संख्या संसद भारत में निर्वाचित प्रतिनिदियों की राश्टी सभा राजिस्तर पर बिदान सभा कहलाती हैं अलग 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 नाम हो सकते हैं कार कानून बनाना बिदाई का कानून बनाने विधी निर्मार सभाएं कानून में संसुदर कर सकती है समाप्त कर सकती है बाद नया कानून ला सकती है सरकार के हर फैंसले पर इसका नेंतरन है सर्वजनिक पैसों को इसकी मंजूरी के बाद ही खर्च किया जाता है सर्वजनिक मसलों किसी देश की राष्टी नेती पर चर्च बाद बहस के लिए सर्वच संग है किसी भी मामलों की सूचना मांग सकती है संस दो संसद होते हैं राद्यसवा और लोकसवा राष्टपती संसद का हिस्सा होता है मगर दोनों में से किसी भी संसद का सदस नहीं फैसले राष्टपती की मंजूरी के बाद लागू होता है कारपालिका सरकारी नीतियों को कार रूप देने का काम है किसी भी लोकतांत्रिक देश में दो हिस्से होते हैं जनता दोरा निश्चित अबदी के लिए नर्वाचित लोग होते हैं ये राजनेतिक लोग बड़े बड़े फैसले करते हैं दूसरी और इस्थाई कारपालिका प्रसासनिक सेबक जनें लंबे समय के लिए निक्त किया जाता है नौकरसा लोग सेवा में काम करने बाले लोग जो सत्ताधारी पार्टी बड़ने के लिए के बाद भी अपने पदों पर बने रहते हैं ये राजनेतिक कारपालिका के तहत काम करते हैं प्रधान मंतरी और मंतरी परिशत पी-एम सबसे महत्पूर्ण राजनेतिक संस्ता किसी प्रत्यक्ष चुनाओं के माध्यम से ही चुना जाता है बल्कि बहुमत बाली पार्टी या गटफंदन के नेता को अपने विबेक से राश्टपती पी-एम को निक्त करता है कार काल जब तक तब तक एलेस में पार्टी को बिस्वास बहुमत हासिल है कार राश्टपती को सला देना अन मंत्रियों के बाअन विस्यों के बारे में हाला की पी-एम मंत्रियों के चुनने के लिए सतंत्र है बस बे संसत के सदस होने चाहिए मान लीजिए ना भी वो तो व्यक्ति को मंत्री बनने के चै माई के भीतर दोनों में से किसी एक का सदस चुना जाना जरूरी है मंत्री परिशद एक सरकारी समू जिसमें सारा मंत्री होते है केबिनेट मंत्री सत्तधारी पार्टी के बरिश्ट नेता प्रमक मंत्रों लियों के प्रभाहरी मंत्री परिशद का सिर्ज समू है सुतंत्र प्रभार बाले राज मंत्री छोटी मंत्रालियों के प्रभारी बिशिस रूप से आमंत्रत किये जाने पर केबिनेट में भाग लेते हैं राज मंत्री बिफाग के केबिनेट मंत्री से जोड़े होते हैं केबिनेट एक टीम के रूप में काम करती है सचिव नौकर साह होते हैं जो मंत्रीयों को जरूरी सूजना महिया कराते हैं पी एम अधिकार केबिनेट की एद्धिक्चता बिफागों के बिवादों का निप्टारा मंत्रीयों को काम का बिवरण पुनिर बिवरण किसी मंत्री को बर्खात कर सकता है जब पी एम अपना पद छोड़ता है तो पूरा मंत्री मंडल अपना इस्तपा दे देता है राष्ट पति राष्ट अधिक्च राजनेतिक तोर पर अधिकारों का प्रियोग ज़्यादा तर कार फैंसले पी एम की सलाय पर करता है देश की सभी राजनेतिक संस्ताओं पर नेगरानी करता है चैन संसद सदस और राज की विदान सवाओं के सदस्यों दौरा सभी गतिविदियां इसके नाम पर होती है भारत में भारत के प्रमुक नियादीज सर्वच नियाला राज्यों के उच्च नियालों के नियादीज राजपाल चुनाव आयोकतों दूसरे देशों के राजदूद सभी को नियुक्त करता है अंतराश्टी संदी समझोते इसी के नाम से होती हैं भारत के रक्षाबाले भारत के रक्षाबालों का सुप्रीम कमांडर होता है स्वा विबेक से गटबंदर ना हूँ पाने वाली इस्तिती में पी-म को चुनता है नाई पाली का देश में विबिन इस्तितों पर मौजूद आदालते भारत में ऐसी सर्वच नाले पूरे देश के लिए उच्च नाले राज्यों के लिए जिला नाले इस्तानी इस्तर के नाले होते हैं भारत में एक एकरत नाई पाली का है ऐसी इसका फैंसला सभी अदालतों से उपर होता है बिबाद निप्टाता है देस के नागरिकों के बीच नाकरिक वा सरकार दो या दो से ज़्यादा राज सरकारों के बीच केंद्र वा राज सरकारों के बीच फोजदारी बा दिवासी मामलों में अपील की सरवज संस्ता है नय पालिका की सुतंता अर्थ यह विधाई का बाकार पालिका की नेंतरन में नहीं है स्के के वा एच सी के नायदीज राष्ट पती नियुक्त करेगा पी एम की सलाई पर स्के के प्रमुक नायदीज के मस्वरे पर नायलाय के वरिस्ट नायदीज स्के नायदीजों को चुनेगे मुक नयदीज ऐसी के सबसे वरिष्ट नयदीज को निक्त किया जाता है घटाने के लिए महा वियोग चलाया जाता है दोनों सदनों में अलग-अलग दो बटे तीन बहुमत से अभी स्वास प्रताव पारित करके विधाईका का कोई कानून या कारपारिका की कोई कारवाही उन्हें समिदान के खिलाब लगने पर उसको अमान घोसित कर सकते हैं A.S.C. ने फेंसला दिया है कि संसद संविधान के मूलभूत सिद्धान तो नहीं बदल सकती जनहित याचिका सरकार की किसी कारवाही से यदि किसी जनहित को ठुछ पहुँचे तो बाई अधालत में जा सकता है अधिकार किसी व्यक्ति का अपने लोगों समाज वा सरकार का किसी विसाई की को लेकर दवा करना बरसरतें इसका दावा किसी की मुस्किल कस्ट की बज़ए ना हो अधिकारों को असली ताकत तबी मिलती है जब बे लिखित पढ़त में आते हैं बिना इसके बे प्यकरतिक या नेतिक अधिकार ही रह जाते हैं नागरिकों को यदि लगे की उनके अधिकारों का हननवा सोसन हो रहा है तो भी इसके बचाव के लिए अधारत में जा सकते हैं अधिकार अलप संक्कों की बहु संक्कों से रक्षा करते हैं भारती सम्विदान छे मौलिक अधिकार प्रदान करता है पहला समानता का अधिकार राजनेता सरकारी अधिकारी समान नागरिक कानून की नजर में सब समान है पी-म से लेकर मामूली ब्यक्ति सभी के लिए समान नियम धर्म बंस जाती के अधार पर कोई असमानता नहीं सब बराबर होंगे दूसरा सुतंदरता का अधिकार अभी वक्ति की अजादी बोलने लिखने सांती पूर बैठक करने जलास निकालने का अधिकार देश के किसी भी हिस्से में आने जाने रहने वसने की अजादी संगठन संग बनाने की अजादी अपनी एक्छा से कोई भी काम धंदक चुनने करने की अजादी तीसरा सोसर के खिलाब अधिकार नागरिक का कोई सोसर नहीं कर सकता संविदान में तीन बराईयों का जिक्र भी किया गया है जो की गेर कानूनी भी गोसित है पहला मनुस जाती खासकर महिलाएं का अवेद वेपार दूसरा किसी ने जबरन बगर लेना या काम कराना वा बदूआ मजदूरी कराना तीसरा बाल मजदूरी 14 बर्त से कम ओमर के बच्चों को मजदूरी पर नहीं रखा जा सकता 14. धार्मिक सतंतरता का अधिकार कोई किसी भी धर्म को अपना सकता है बा अपने धर्म का परचार परसार करने के लिए सतंतर है ओर्तों का सूशन करने वाली रीती रिवाज चेंसी विद्वा मंदन वा विद्वा का जबरन स्वीत बस्तर धारन गलत माना गया है पाँचवा संस्कृतिक वा सिक्षिक अधिकार अपनी नागरिकों को विशिष्ट भासा बा संस्कृतिक को बचाने का अधिकार है सरकारी या सरकारी अनुदान पाने वाले सेक्षित संस्ता में किसी नागरिक को धर्म या भासा के यदार पर दाखिला लेने से नहीं रोका जा सकता अल्प संक्यक अपनी एक्षा से सेक्षिक संस्ता इस्तापित करने बा चलाने का अधिकार है चटबा समिधानिक उपचार का अधिकार उप्युक्त अधिकारों को लागू करने का मांग का अधिकार डाक्टर अमबेटकर ने इस अधिकार को समिधान की आत्मा और हर्दय कहा था मौलिक अधिकार बिधाई का कारपलिका बा सरकार दोरा गठित किसी भी प्रदी कारी गतिविदी बा फैंसलों से उपर होता है